कई बार हमने इस इस बात पर चर्चा की ना कि यच्छ्रद्धया श्रुतवत्या च भक्त्या समृज्यमाने हृदये वधाए। ये ये उपासना का प्राण तत्व है। भक्ति गुरु रीति अगाधा। भजन करना है, सेवा करनी है, पर कैसे? अपने गुरु की रीति से, अपने आचार्य की रीति से। यद्यपि मैंने कई बार यहाँ से निवेदन किया कि भाई सफलता हमको नहीं मिलेगी, हमारे साधन पुरुषार्थ को सफलता नहीं मिलेगी। सफल तो आचार्य का संकल्प होगा, गुरु का संकल्प सफल होता है। शिष्य जो भजन करता है तो कैसे करता है? गुरु के संकल्प से करता है। आचार्य का संकल्प सफल होता है। अब कितना भी बढ़िया सुख सुविधाओं से युक्त फाइव स्टार होटल जैसे आजकल रेल के डिब्बे होते हैं, कितना भी सुंदर हो, सब सुख सुविधाओं से युक्त हो, पर भाई इंजन के पीछे तो लगना ही पड़ेगा ना। कैसे जाएगा आगे, कैसे जाएगा, चलेगा कैसे मार्ग पे? तो कितना भी हमारा साधन, कैसी भी हमारी योग्यता क्यों ना हो, पर सफलता आचार्य के संकल्प से मिलेगी। इसीलिए पूर्व में आपको निवेदन किया गया था, आचार्य के संकल्प में अपना संकल्प मिला देना है। भक्ति गुरु रीति अगाधा, बड़ी महत्वपूर्ण पंक्ति है ये। कह रहे भली भली तब हुई भक्ति गुरु रीति अगाधा। हमको श्री जी की सेवा करनी है, पर कैसे? जैसे हमें हमारे महाप्रभु जी ने सिखाया है, ऐसे। जो कर रहा है, जहाँ कर रहा है, अपने अपने स्थान पर सब ठीक कर रहे हैं। हमको इस मार्ग पर चलना है, हमको सफलता ऐसे मिलेगी। हमको अपना अपना मन माना कोई विचार, कोई आचरण इसमें नहीं मिलाना है। आपको भले लगेगा आप भजन कर रहे हो, पर शायद मैंने यहीं से ही कहा था कि शास्त्र और गुरु की आज्ञा के बिना जो साधन किया जाता है वो अंत में उत्पात का कारण बनता है। अब आप सोचो कैसा उत्पात होगा, आंधी आएगी, तूफान आएगा, ऐसा कौन सा उत्पात हो जाएगा? मन माने ढंग से चलोगे तो अभिमान नामक उत्पात आपके भीतर उत्पन्न होगा, भीतर अभिमान नामक उत्पात उत्पन्न हो जाएगा अगर गुरु की रीति से भजन नहीं किया तो। गुरु ही तो है जो अंदर हाथ सहारा देगा और बाहर चोट भी मारेगा, गुरु ही तो करेगा ये काम।